गाइस, अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने एरेज को नज़दीक से देखा था, एसोसिएटिव एरेज की बात की थी। आज मैं आप लोगों को Multi-Dimensional Arrays के बारे में बताना चाहता हूँ। सो, मैंने यहाँ पर XAMPP अपना स्टार्ट कर लिया है और उसी के साथ साथ मैंने अपना ये जो PHP tutorials in Hindi की playlist के साथ साथ ये जो index of C W H P H P ये जो मैंने बनाया ये मैंने खोल लिया ताकि कोई भी फाइल में बनाऊँ तो यहाँ पर मुझे दिख जाए। गाइस, अगर आप लोगों ने अभी तक ये PHP की playlist एक्सेस नहीं करी है तो आप लोग यहाँ ऊपर क्लिक करके इसको बुकमार्क कर सकते हैं और यहाँ पर क्लिक करके इसको सेव कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने XAMPP start कर दिया। मैं बार बार इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं जिसमें लोग बोल रहे हैं कि हमारा नहीं चल रहा है। तो अपाचे आपको जब तक ये ग्रीन ना हो जाए, यहाँ पर स्टार्ट ना हो जाए, तब तक आपका अपाचे स्टार्ट नहीं हुआ है और आप लोगों को एरर मिलेगा अगर आप लोगों का अपाचे स्टार्ट नहीं हुआ है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर इसको आपको याद दिलाता हूँ बार बार कि अपाचे स्टार्ट कर लो। मैं यहाँ पर अब करूँगा क्या कि मैं एक नई फाइल बनाऊँगा और उसका नाम मैं लिखूँगा multi dimensional arrays dot P H P. और मैंने यहाँ पर सिंपली क्या किया है कि ये जो PHP था इसका जो सिंटैक्स है वो मैंने यहाँ पर इस तरह से लिख दिया है। और जैसे कि हमेशा की तरह मैं यहाँ पर लिखूँगा एको, और यहाँ पर मैं ऐसे लिख दूँगा कि क्या लिखूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि दी welcome कर लेता हूँ, welcome to multi dimensional arrays in PHP, ठीक है। और उसी के साथ साथ इसको सेव करूँगा और सेव करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊंगा कि यहाँ पर एक फ़ाइल क्रिएट हो गई है और इसको खोलें तो welcome to multi dimensional arrays in PHP यहाँ पर लिखकर आ गया है। तो Multi-Dimensional Arrays होते क्या हैं इस बारे में पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। अभी तक हमने जो एरेज देखे थे उनको एक्सेस करने के लिए हमको सिर्फ एक की देनी पड़ती थी। की का मतलब है 0 1 2 3, या फिर अगर हम एसोसिएटिव एरेज की बात करें तो जो हमने कीज़ उसकी डिफाइन करी, जैसे कि मुझे शुभम देना पड़ा यहाँ पर रेड पाने के लिए, मुझे हैरी देना पड़ा यहाँ पर ब्राउन पाने के लिए, मुझे रोहन देना पड़ा यहाँ पर फैव कॉल में क्या पाने के लिए, रोहन का क्या कलर है, ग्रीन पाने के लिए, ठीक है। तो ये सारे के सारी जो कीज़ है वो हमें देनी पड़ती है, यानी कि ARR के साथ हमको सिर्फ एक चीज़ और देनी है और हमको वो इस एरे में से वैल्यू फैच करके दे देगा। अगर मैं एरे के अंदर एरे डाल दूँ तो वो हो जाता है Multi-Dimensional Array. डायमेंशन का मतलब होता है कि आपके एरेज के अंदर कितने एरेज हैं और कितनी वैल्यूज़ आपको चाहिए कीज़ की एक एरे की वैल्यू को एक्सेस करने के लिए। तो कितनी कीज़ चाहिए एरे की वैल्यू एक्सेस करने के लिए इस डायमेंशन, यहाँ पर एक थी तो ये वन डायमेंशनल एरे था। तो अगर आपसे कोई पूछे कि एरे का डायमेंशन क्या है तो एरे का डायमेंशन आपका इस एरे का पूछे तो वन है, लेकिन अभी हम जो एरेज बनाने वाले हैं उन एरेज की डायमेंशन वन से भी ज़्यादा होने वाले हैं। तो एक से अधिक भी डायमेंशन जो है हो सकते हैं वन टू थ्री फोर फाइव। और जनरली क्या होता है जब बहुत बड़े डायमेंशन होते हैं उनको हम मैनेज नहीं कर पाते, मोस्ट ऑफ द पीपल नहीं कर पाते हैं। बट यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे Multi-Dimensional Array, कम से कम टू डायमेंशनल एरेज जो है हम लोग देखेंगे। तो टू डायमेंशनल एरेज क्यों यूज़ करें, एक ही एरे में क्यों ना भर लें। तो एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है मैट्रिसेस। अगर हम लोग यहाँ पर बनाते हैं इस तरह की एक मैट्रिक्स, जैसे कि मैं अगर आप लोगों को एक एग्जांपल दूँ इस तरह की मैट्रिक्स का, जिसमें कि आपने क्या किया है कि इस तरह से एक टेबल बना ली है और आप टैबुलर फॉर्म में डेटा को स्टोर करना चाहते हैं, तो आप लोग यहाँ पर मल्टी डायमेंशनल एरे बनाकर इस चीज़ को कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो टू फाइव सेवन एट, अगर मैं यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो करूँ तो मुझे टू मिलना चाहिए, ज़ीरो वन करूँ तो फाइव मिलना चाहिए, ज़ीरो टू करूँ तो सेवन मिलना चाहिए। तो मुझे जो एक्सेस करने का जो ईज़ है वो मिल जाता है। तो उस ईज़ को पाने के लिए मैं अपने डेटा को इस फॉर्मेट में देना चाहता हूँ। जैसे मान लो यहाँ पर आपके मार्क्स हैं, यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं, तो फर्स्ट स्टूडेंट के फर्स्ट सब्जेक्ट में क्या मार्क्स हैं वो टू है, फर्स्ट स्टूडेंट के सेकंड सब्जेक्ट में क्या मार्क्स हैं वो फाइव है, और सेकंड स्टूडेंट के आ, मैं यहाँ पर second student one two three mark करके कर रहा हूँ। वैसे आपका जो इंडेक्स है वो ज़ीरो से स्टार्ट होने वाली है, तो हम हमेशा ज़ीरो स्टूडेंट बोलेंगे ताकि हम लोग कंफ्यूज ना हो जाएँ। और रियल वर्ल्ड में तो आप किसी इंसान को बोल नहीं सकते कि ज़ीरो फर्स्ट सेकंड थर्ड, आप वन से ही स्टार्ट करते हो। प्रोग्रामिंग में आप लोग यहाँ पर मोस्ट ऑफ द लैंग्वेजेस में ज़ीरो से स्टार्ट करते हो। तो यहाँ पर ज़ीरो वन टू थ्री। तो चलो एक काम करते हैं, इस एरे को बना ही लेते हैं, ठीक है। और इस एरे को बनाने के लिए, यानी कि इस मैट्रिक्स को बनाने के लिए मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं यहाँ पर लिखूँगा dollar multi dim is equal to, और मैं यहाँ पर लिखूँगा एरे, और एरे के अंदर क्या रहेगा, मेरे बहुत सारे एरेज रहने वाले हैं। तो मेरा एरे के अंदर का पहला एरे क्या होने वाला है, पहला एरे क्या होने वाला है, आप लोग देखो यहाँ पर टू फाइव सेवन और एट, तो इसके अंदर वैल्यूज़ रहेंगी टू फाइव सेवन और एट, ठीक है। तो ये एक वैल्यू हो गई, कॉमा लगाऊंगा तो ये पूरी जो है ये एज अ होल एक वैल्यू है, ठीक है। कुछ ऐसा समझ लो एरे के अंदर एक वैल्यू है। सिमिलरली इसके अंदर और जो वैल्यूज़ हैं दो और वन टू थ्री वन है ये, इसको मैं लिख देता हूँ वन टू थ्री और वन, और अगर इसकी बात करूँ फोर फाइव ज़ीरो वन, तो ये भी मैं लिख देता हूँ फोर फाइव ज़ीरो वन। इसको सेव कर देता हूँ, लास्ट वाले में कॉमा नहीं आएगा, इसको मैं हटा देता हूँ और मैं इसको ऐसे सेव करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर बना दिया एक मल्टी डायमेंशनल एरे, ठीक है। इसकी you know खूबसूरती को बढ़ाने के लिए थोड़ा मैं ऐसे इंडेंट दे देता हूँ ताकि पता चले कि एरे के अंदर एरे है। यहाँ पर भी टैब दे देता हूँ और इसको मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। सेव करने के बाद कुछ लोग इसको ऐसे भी लिखते हैं, मैं आप लोगों को जस्ट बता रहा हूँ, आपको ऐसा भी ये लिखा हुआ मिल जाएगा, तो वो भी आपका जो है चल जाना चाहिए काम उससे भी, अगर कोई ऐसे लिख रहा है तो, ठीक है। तो लोग जो है इसको लेवल कर देते हैं इन तीनों को, बट अगेन चूँकि यहाँ पर सेमी कोलन है तो ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। एंड में सेमी कोलन ज़रूर लगा लेना, लेकिन वरना फ़र्क पड़ जाएगा। अब मैं यहाँ पर जो है var dump का यूज़ करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा एको और var dump, और उसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगा मल्टी डिम और उसके बाद सेमी कोलन लगा के सेव करूँगा और आप लोगों को यहाँ पर इसको दिखाना चाहता हूँ। तो ये देखो इसने मुझे यहाँ पर कुछ इस फॉर्म में दिखाया है, इसने कहा कि एरे, लेकिन मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर बी आर भी लिख देता हूँ।
उससे क्या होगा, ये एरे मुझे दिखेगा। तो बेसिकली मैंने क्या किया है, मैंने इसको बनाया, ये जो एग्जांपल हमारे पास है two five seven eight one two three one four five zero one, इसको मैंने यहाँ पर रेप्लिकेट किया है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि जो मल्टी डायमेंशनल एरे है, how does it make sense. तो यहाँ पर अगर आप लोग देखो तो ये कह रहा है कि भाई देखो एक एरे है, एरे के अंदर एरे है, जो जीरोथ इंडेक्स है वो एक एरे है ऑफ साइज फोर, जो जीरोथ इंडेक्स है। और ये जो है जिस तरह से मैंने आप लोगों को दिखाया है इसको, वो शायद इतना रीडेबल ना हो, बट var_dump क्या करता है आप लोगों को जो आपके वेरिएबल के अंदर है उसका टाइप वो आपको बताता है, ठीक है। तो var_dump ने इसको प्रिंट कर दिया, करेक्ट प्रिंट किया है, but again this might not be the correct you know representation for easy understanding, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं var_dump को हटा देता हूँ अभी, और हम लोग इसको प्रिंट करेंगे फॉर लूप्स की मदद से। लेकिन इस चीज़ को समझते हैं कि अगर हम मल्टी डिम ज़ीरो करेंगे तो हमें एक एरे मिलेगा, हम यहाँ तक आए हैं अभी, और एक और ज़ीरो लगा देंगे इसके अंदर तो हम कहाँ पर आए, तो हमें क्या मिलना चाहिए, हमें टू मिलना चाहिए। देखते हैं, तो देखो यहाँ पर, उप्स मैंने सेव नहीं किया लगता है इसको, हाँ सेव नहीं किया मैंने, सेव करके इसको रिलोड किया तो टू मिला। अगर मैं यहाँ पर वन और zero one zero one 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 करूँ तो टू मिलेगा, one zero one two one two करूँ तो थ्री मिलेगा। तो वन टू करके देखता हूँ, वन टू वन टू करने में मुझे थ्री मिलना चाहिए, और ये देखो थ्री मिल रहा है। लेकिन अगर मैं इसको as a tabular form print करना चाहता हूँ तो वो मैं कैसे करूँगा, तो वो भी मैं आप लोगों को अभी दिखाना चाहता हूँ कि फॉर लूप्स की मदद से मैं कैसे इसको प्रिंट करूँगा। लेकिन उससे पहले आप लोग ये समझें कि जितनी डायमेंशन है एरे की, ये टू डायमेंशनल एरे है। तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, इसको लिख देता हूँ, ये टू डायमेंशनल एरे है, तो मैं creating a two dimensional array यहाँ पर लिख रहा हूँ। और ये मैंने लिखने के बाद यहाँ पर एक टू डायमेंशनल एरे बना दिया, और टू डायमेंशनल एरे है ये, इसलिए मुझे एक वैल्यू को एक्सेस करने के लिए दो इंडिसेस की ज़रूरत पड़ रही है। एक तो पहले लेवल में मैं कितना अंदर घुसना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं आ गया ज़ीरो वन, उसके बाद उसके अंदर मैं कहाँ घुसना चाहता हूँ तो टू, तो मैं ज़ीरो वन टू, इसलिए थ्री वैल्यू प्रिंट हो गई। अगर मैं एक फॉर लूप चलाऊँ, मैं स्निपेट का यूज़ करूँगा यहाँ पर, मैं कहूँ कि I is equal to zero और टैब लगाकर मैं लिखूँगा काउंट ऑफ मल्टीडिम, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डॉलर मल्टीडिम लिख दूंगा। अगर आप लोगों को याद हो तो हमने यहाँ पर फॉर लूप्स के अंदर देखा था कि किस तरह से हम लोग काउंट एरे करके एरे के सारे एलिमेंट्स को इटरेट कर सकते हैं। तो मैं बेसिकली यहाँ पर आ गया और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अगर मैं इसको कर दूँ, आ, मैं एको करूँ, एको var_dump करता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा क्या, मैं लिखूँगा मल्टीडिम डॉलर मल्टीडिम और उसके बाद मैं लिख दूंगा डॉलर आई। तो मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, और मैं यहाँ पर एक एको बी आर भी कर दूंगा।
आप इस प्रोग्राम को समझना, इस प्रोग्राम के डायनामिक्स को समझना। देखो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि एक एक करके सारे एरेज को प्रिंट किया है और उसके बाद एक बी आर प्रिंट किया है। तो अगर मैं इसको रिलोड करूँ यहाँ पर तो देखो ये थ्री हटा देता हूँ यहाँ से, इसको मैं कमेंट आउट कर रहा हूँ, सिर्फ कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा। तो आप लोग देखो पहला एरे, दूसरा एरे, तीसरा एरे, सबकी, सबका साइज चार है और ये देखो प्रिंट हो रहा है टू फाइव सेवन एट, देखो यहाँ पर टू फाइव सेवन, तो इसने प्रिंट कर दिया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये इस तरह से पूरा एरे प्रिंट ना हो, ये वैल्यूज प्रिंट हो। तो मैं इसके अंदर एक और फॉर लूप लगा सकता हूँ। तो ये नेस्टेड फॉर लूप का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा। तो मैं काम करता हूँ, इनको अलग करता हूँ। ये जो मैंने लिखा है मैं यहाँ पर लिखता हूँ कुछ इस तरह से, printing the contents of a two dimensional array, ठीक है। ये तो मैंने कंटेंट को प्रिंट कर दिया। अब मैं इसको करूँगा कमेंट आउट, कॉपी करूँगा, कमेंट आउट करूँगा, नीचे पेस्ट करूँगा वापस से और आपको दिखाऊंगा कि एको वैरडम ना करने के बजाय, यानी कि इस चीज़ को मैं किस तरह एक और फॉर लूप से रिप्लेस कर सकता हूँ। अब आई मैंने ऑलरेडी यूज़ कर दिया तो इसलिए मैं जे यूज़ करूँगा। इसीलिए इन्होंने क्या किया, तीनों को सेलेक्ट किया जब आप स्निपेट यूज़ करते हो तो। अब इस बात को ध्यान से समझना, आई होप मैं फास्ट नहीं बता रहा हूँ ज़्यादा, बट आप लोग समझो इस बात को। मैंने टैब दबाया, ज़ीरो ही रखना चाहता हूँ मैं इसको, फिर टैब दबाया और मैं इस बार काउंट इसका रखना चाहता हूँ कितना, मैं काउंट रखना चाहता हूँ dollar multi dim dollar I, यानी कि वो जो एरे है dollar multi dim dollar I क्या था, यहाँ पर जो प्रिंट किया था हमने वो एरे था जो उसके अंदर है। उस एरे की का जो भी काउंट है उतने एलिमेंट्स मुझे प्रिंट करने हैं इस फॉर लूप के अंदर। तो अगर मैं ऐसे करूँगा और मैं अब यहाँ पर एको करूँगा और यहाँ पर लिखूँगा एको और मैं यहाँ पर लिखूँगा dollar multi dim dollar I और उसी के साथ साथ डॉलर जे, अगर मैं ऐसे करूँगा तो मुझे वो वैल्यू मिल जानी है। और ये वैल्यू जैसे ही मिलेगी मैं एक और चीज़ प्रिंट करूँगा, यहाँ पर एक एको एक ब्लैंक स्पेस कर देता हूँ प्रिंट, ठीक है। तो हर नंबर के बाद एक स्पेस आ जाएगी, ठीक है। इसका आउटपुट आपको दिखाता हूँ और आप भी कहोगे कि मज़ा आ गया हैरी भाई। देखो इसका आउटपुट कितना मज़ेदार आउटपुट। इसने मैंने क्या किया कि ये जो मैट्रिक्स थी इसको ऐसे के ऐसे ही प्रिंट कर दिया। और आप लोगों को यहाँ पर जो है पता चला होगा two five seven eight one two three one four five zero one, ये जो हमारा एरे के अंदर जो हमने मल्टी डायमेंशनल एरे अपना बनाया था वो है ये। तो हमने बेसिकली क्या किया, एक लेवल लगाया फॉर लूप का। हमने कहा कि पहले तो हमने एक एग्जाम्पल देखा कि printing the contents of a two dimensional array, ठीक है। आ, तो हमने क्या किया कि हमने कहा फॉर लूप लगा दो इस वाले बाहरी एरे पर और ये सारे एरेज को एक एक करके प्रिंट करो, ठीक है। और वो अंदर के जो एरेज थे वो क्या थे, वो थे multi dim dollar I, multi dim dollar I, multi dim dollar I क्या था, मेरे एक एक एरे जो मैंने यहाँ पर इसके अंदर बनाए थे वो थे मल्टी डिम डॉलर आई।
अब मैंने क्या किया, इसके अंदर मैं एक और लेवल गया, मैंने कहा यार मैं उस मल्टी डिम डॉलर आई को लेकर उसके अंदर के भी एलिमेंट्स को प्रिंट करूंगा। तो ये जो मैंने हाईलाइट किया है अभी वो मैंने इससे रिप्लेस किया है। मैंने अपना जो, जो जहाँ पहले मैं var dump कर रहा था अपने पूरे एरे को, अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि मैं उस एरे को लेकर उसको भी डाइसेक्ट करूंगा और उसके अंदर के एलिमेंट्स को मैं प्रिंट करूंगा। तो देखो यहाँ पर मैंने क्या किया, मैंने कहा कि भाई देखो मैं एक दूसरा वेरिएबल बना रहा हूँ जे फॉर लूप के अंदर, क्योंकि आई तो मैं पहले यूज़ कर चुका हूँ, आई की तो एक वैल्यू होगी, तो मैंने जे यूज़ कर लिया। मैंने कहा इस जे को चलाओ ज़ीरो से लेकर मल्टी डिम डॉलर आई के काउंट तक। मल्टी डिम डॉलर आई क्या है, कुछ नहीं है, मल्टी डिम डॉलर आई ये होगा, आई की वैल्यू ज़ीरो है तो फिर ये हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा। तो मल्टी डिम डॉलर आई एरे है, डरो मत मल्टी डिम डॉलर आई के नाम से। ये मल्टी डिम डॉलर आई, अब मतलब कुछ लोग होता है ना नाम खतरनाक होता है काम कुछ नहीं होता। मल्टी डिम डॉलर आई भी उस, उन्हीं में से एक चीज़ों का उदाहरण है। तो मल्टी डिम डॉलर आई कुछ नहीं है, मल्टी डिम डॉलर आई एरे है। अब मल्टी डिम डॉलर आई मैं बहुत बार बोल रहा हूँ इस वीडियो में, तो अगर कोई मल्टी डिम डॉलर आई काउंट करे, मैंने कितनी बार बोला इस वीडियो में, तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। हालांकि I don't you know, एक मजाक था, कहीं काउंट करने मत बैठ जाना। अब यहाँ पर मल्टी डिम डॉलर आई मैंने यहाँ पर चलाया, मल्टी डिम डॉलर आई तक इस पूरे एरे को मैंने आइट्रेट किया, जैसे two five seven eight one two three one. मैंने कहा कि सिंपली मल्टी डिम डॉलर आई के जे को प्रिंट कर दो। तो multi dim dollar I dollar J, multi dim dollar I dollar J क्या है, multi dim dollar I dollar J two five seven eight, ये वैल्यूज आ जाएंगी, क्योंकि मैं एरे के अंदर के एरे में घुस चुका हूँ अभी, तो मैं यहाँ पर घुस चुका हूँ, तो टू फाइव सेवन एट ये फॉर लूप एक बार चलेगा तो two five seven eight print करेगा, फिर वापस से आई वाला चलेगा। तो ये नेस्टेड फॉर लूप कैसे काम करता है, मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसको ग्रास्प करें और देखें यहाँ पर कि किस तरह मैंने इस मल्टी डायमेंशनल एरे को प्रिंट किया। तो ये जो मल्टी डायमेंशनल एरे था ये थ्री डायमेंशनल भी हो सकता था, multi dim dollar I dollar J dollar K भी हो सकता था, multi dim dollar I dollar J dollar K dollar L भी हो सकता था, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। मैं नहीं चाहता कि आप लोग जो है तीन से ज़्यादा डायमेंशन को बिल्कुल भी वो करें, दो डायमेंशन को आप मास्टर करें। दो डायमेंशनल एरे आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं कई बार, तीन डायमेंशनल एरे रेयर होते हैं, दिख जाते हैं कभी-कभी, लेकिन चार डायमेंशनल एरे काफ़ी रेयर होते हैं। बट अगेन अगर आप लोग बहुत हाई कॉम्प्लेक्सिटी के प्रोजेक्ट में काम कर रहे हो तो कोई गारंटी नहीं है आपको कितने डायमेंशन का जो एरे है वो देखने को मिल जाए। सो I hope कि आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गई होगी और आप लोग जो है यहाँ पर ये जो मैंने फॉर लूप लगाए हैं नेस्टेड, इनको समझ गए होंगे। सो गाइस अभी आ-, मेरी जो रिक्वेस्ट है आप लोगों से वो ये है कि आप लोग करें क्या कि इसको आप प्रैक्टिस करें तीन डायमेंशन के लिए। मुझे पता है कि आप लोगों को ये थोड़ा ज़्यादा लग सकता है, लेकिन ये मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग तीन डायमेंशन के लिए इसको प्लीज़ प्रैक्टिस करें। उससे क्या होगा, मेरे लिए काम आसान होगा, उससे मेरा क्या फ़ायदा होगा, मेरा ये फ़ायदा होगा कि आगे मैं आप लोगों को जब बताऊँगा और चीज़ें तो वहाँ पर आप लोगों को चीज़ें क्लियर होंगी। आप लोग क्योंकि ऑलरेडी तीन डायमेंशनल एरे बना लिए होंगे, आप लोगों को फिर उसके बाद कोई भी टू डायमेंशनल के एरे को समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो जब आप एक लेवल आगे चले जाते हैं तो पीछे मुड़ के देखते हैं तो चीज़ें आसान लगती हैं। इसलिए मैं आप लोगों से बहुत रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग प्लीज़ तीन डायमेंशनल एरे के प्रोग्राम बनाएं और कमेंट में मुझे दिखाएं अगर आप दिखाना चाहते हैं तो, लेकिन प्लीज़ एरे अपने जो तीन डायमेंशनल एरे के प्रोग्राम्स हैं वो ज़रूर बनाएं। आई जे के ज़रूर लगाएं, एल भले ही मत लगाना, लेकिन अगर आप लगाना चाहते हो तो ऑब्वियसली आप लगा सकते हो, बट आई जे और के इन तीनों को लेकर आपको एरे के अंदर भी एरे बनाना है। तो वो किस तरह से बनेगा, मैं एक बहुत ही सिंपल सा उदाहरण देना चाहता हूँ। तो यहाँ पर क्या होगा कि हर एरे को आपको इस तरह से लिखना होगा वापस से, और इसके अंदर वापस से एरे बनाना होगा। तो आई होप कि आप लोग जो है इसको कर लोगे। तो आप लोग ज़रूर बनाना यार इस तरह के एरेज को, और आई जे के करके बनाना। मल्टी डायमेंशनल एरे मैं इसको मिटा देता हूँ। मल्टी डायमेंशनल एरे आई होप कि समझ में आ गया होगा आप लोगों को, यहाँ से यहाँ तक। हाँ, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा मल्टी डायमेंशनल एरे, और हमने क्या किया यहाँ पर ये भी आपको समझ में आ गया होगा। और हमने एक एग्जाम्पल पकड़ा इंटरनेट से और उसी को हमने पूरा चेप दिया, यहाँ पर इस मैट्रिक्स को पूरा अपने PHP की मदद से बना दिया। सो आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। और आप लोगों ने अगर गाइज अभी तक ये playlist एक्सेस नहीं करी है बाय एनी चांस, तो इसको ज़रूर कर लो एक्सेस, क्योंकि अगर आप लोग ये playlist एक्सेस करते हो तो ईजिली आप लोग सब कुछ ईजिली एक्सेस कर पाओगे, एक एक चीज़ आपके पास आएगी। और शुरू से लेके आखिर तक मैंने इसमें आप लोगों को PHP के बेसिक से स्टार्ट किया और लेवल को मैं बढ़ाता जा रहा हूँ। सो आई होप कि you are liking this course. मुझे कमेंट में बताना कैसा लग रहा है, और वीडियोस को मुझे पता है कई लोग भूल जाते हैं, तो मैं उन लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। इससे क्या होता है कि लोगों को पता चलता है कि ये वीडियोस में कुछ है, ये वीडियोस डेफिनेटली जो है चीज़ें सिखाते हैं, ये लोगों को जो है पता चलता है। तो इसलिए आप लोग प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करो। मुझे पता है पढ़ने के साथ साथ आप भूल जाते हो, but please like it for me. अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.